हेलो एवरीवन, आज हम आठवीं कक्षा की इतिहास की जो कार्यपुस्तिका है उसका अध्याय 2 सिक्ख गुरु परंपरा में दिए गए क्रियाकलाप को अच्छी तरह से हल करना सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें और अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में दिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो देखिए शुरुआत करते हैं अध्याय 2 सिक्ख गुरु परंपरा। इसका क्रियाकलाप 1 दिया गया है और इसमें यहाँ पर पूछा गया है क्वेश्चन कि कल्पना कीजिए कि आप खालसा सेना के सैनिक हो। वर्तमान में समाज में फैले राजनैतिक भ्रष्टाचार को ख़त्म करने के लिए आप सक्रिय रूप से कौन सा काम करोगे जिससे समाज में यह भ्रष्टाचार खत्म हो जाए? 3 पंक्तियों में उत्तर दीजिए। तो इस तरह के क्वेश्चन में हम लिखेंगे। सबसे पहले तो खालसा पंथ होता क्या है, किसने इसकी स्थापना की है, ये बात भी आपको पता होनी चाहिए, तो हम इसमें लिख सकते हैं। गुरु गोविंद सिंह जी ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। खालसा पंथ का ये नियम है कि अगर कोई व्यक्ति किसी भी तरह का भ्रष्टाचार करता है तो उसे जान की परवाह किए बिना ही मुकाबला करना पड़ता है, चाहे इसके लिए उसे शीश ही क्यों ना कटवाना पड़े। तो इसके लिए इसने यहाँ पर कहा था कि आप क्या काम करेंगे, तो हम भी भ्रष्टाचार को ख़त्म करने के लिए अपने जान की परवाह किए बिना ही इससे मुकाबला करेंगे, चाहे इसके लिए ही हमें अपना शीश क्यों ना कटवाना पड़े। अब आगे यहाँ पर देखिए सेकंड क्वेश्चन है कि कल्पना कीजिए कि आप सिखों के धार्मिक स्थल में सेवक की भूमिका निभा रहे हो, तो उस स्थान पर आपके क्या-क्या कर्तव्य होंगे। इसमें हम लिख सकते हैं कि सिख धर्म का मूल उद्देश्य दूसरों की सेवा करना है, क्योंकि ये धर्म लोगों की सेवा करना सिखाता है, इसलिए मेरा भी यही कर्तव्य होगा। अब आगे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि मान लीजिए आप सिख धर्म के गुरु गोविंद सिंह के शिष्य हो, तो आप में किन किन गुणों का होना आवश्यक है, किन्हीं 3 गुणों को लिखिए। तो इसमें एक तो मेन जो है वो है सेवा भाव, दूसरों की सेवा करना, दूसरा है साहस और तीसरा है निर्भीकता यानी निडर रहना। अब आगे यहाँ पर क्रियाकलाप 2 है और उसमें है उचित मिलान कीजिए। तो अब इसको देखिए एक बार, उचित मिलान कीजिए। इसमें दे रखा है ननकाना साहिब, इनका संबंध गुरु नानक देव, गुरुमुखी लिपि जो है ये है गुरु अंगद देव, गुरु ग्रंथ साहिब गुरु अर्जुन देव, खालसा गुरु गोविंद सिंह, यानी खालसा पंथ की स्थापना गुरु गोविंद सिंह ने की थी। मंजी प्रथा है, ये है गुरु अमरदास, और अमृतसर की स्थापना जो है वो गुरु रामदास ने की थी। तो ये हमने यहाँ पर मिला दिए हैं, मिलान कर दिया। अब आगे यहाँ पर आता है क्रियाकलाप तीन, और इसमें है कि वर्तमान में कहीं भी कोई प्राकृतिक आपदा या कोई बड़ी घटना होती है तो सिखों के योगदान, उनकी निस्वार्थ सेवा के बारे में सुनते हैं। ऐसे कोई दो उदाहरण लिखिए जिससे आपको लगता है कि सिख लोगों ने विपरीत परिस्थितियों में भी लोगों की सेवा की। तो इसमें पहला तो हम लिख सकते हैं कि सिख लोगों ने कोरोना काल में लोगों की निस्वार्थ भाव से सेवा की थी। और दूसरा है, हाल ही में दिल्ली में हुए किसान आंदोलन में सिखों ने लोगों की भरपूर सेवा की। अब इसी तरह से आगे यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा है बच्चों कि अपने आसपास के गुरुद्वारे में जाकर सुबह से लेकर शाम तक वहाँ होने वाली गतिविधियों को देखकर चित्र सहित एक प्रोजेक्ट तैयार कीजिए। तो आपको ये प्रोजेक्ट स्वयं ही तैयार करना है। गुरुद्वारे में आपको जाना है, सुबह से लेकर शाम तक वहाँ रहना है आपको, और उनकी हर एक गतिविधि को देखना है और फिर प्रोजेक्ट जो है वो तैयार करना है। अब आगे है यहाँ क्रियाकलाप चार, और इसमें है सही उत्तर पर निशान, टिक, ठीक का निशान लगाइए। गुरु नानक का जन्म कब हुआ? तो ये है ग ऑप्शन है चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में। अब इसी तरह आगे है कि कौन से गुरु ने लंगर व्यवस्था को अधिक व्यापक रूप प्रदान किया? ये हैं गुरु अंगद देव। अब आगे है यहाँ कि खालसा पंथ की स्थापना कब हुई? खालसा पंथ की स्थापना जो है वो सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुई थी। अब यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुरु ग्रंथ साहिब के प्रभु का नाम वाहेगुरु के साथ साथ और किन किन नामों से उल्लेखित हैं? तो इसका आंसर है हरि और राम। अब इसी तरह से आगे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन इसने पूछा है कि कौन से गुरु, सिख गुरु ने गोविंदवाल में एक बावड़ी की नींव रखी? तो इसमें है गुरु अमरदास। गुरु अमरदास जी ने बावड़ी की नींव रखी थी। आगे है कि इस गुरु द्वारा शीशगंज का संबंध किस सिख गुरु की शहीदी से जुड़ा है? ये हैं गुरु तेग बहादुर जी। आगे अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है कि कौन से सिख गुरु ने दो बड़े पुत्र अजीत सिंह और जुझार सिंह लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त हो गए? कौन से सिख गुरु के ये दो पुत्र थे? ये दो पुत्र थे गुरु गोविंद सिंह जी के। अब इसी तरह आगे यहाँ पर है नेक्स्ट क्वेश्चन कि मुगल बादशाह जहांगीर ने किस सिख गुरु को शहीद किया? तो इसमें आंसर ग ऑप्शन आएगा, गुरु अर्जुन देव को।
कौन से सिख गुरु ने दो तलवारें मीरी व पीरी धारण की जो आध्यात्मिक और सांसारिक पक्षों की प्रतीक थी? गुरु हरगोविंद सिंह ने। अब आगे आ जाता है क्वेश्चन कि बाल गुरु किस सिख गुरु को कहा जाता है? गुरु हरकिशन को। आगे क्रियाकलाप पाँच है और इसमें दिया है कि नीचे दिए गए चित्र को पहचान कर इनके बारे में लिखिए। तो एक बार ये जो चित्र दिया गया है बच्चों, इसे आप ध्यान से देखिए, बताइए कहाँ का चित्र है ये। हम्म, ये है पंजाब के अमृतसर में स्थित गोल्डन टेम्पल। इसे स्वर्ण मंदिर भी कहते हैं और इंग्लिश में गोल्डन टेम्पल बोलते हैं और हिंदी में बोलते हैं स्वर्ण मंदिर। अब इसके बारे में हमें कुछ बातें लिखनी हैं जो हम यहाँ जो नीचे दी गई जगह है उसमें हम लिखेंगे। यह स्वर्ण मंदिर यानी गोल्डन टेम्पल जो अमृतसर में स्थित है, सिख धर्म का सबसे पवित्र एवं प्रमुख धर्म स्थल है। इसे श्री हरमिंदर साहिब और दरबार साहिब के नाम से भी जाना जाता है। सन 1988 में दरबार साहिब की नींव सिखों के चौथे गुरु रामदास साहिब जी ने रखवाई थी। तो इस तरह से आपको ये लिखना है। अब इसके आगे यहाँ पर देखिए, आगे है ये नेक्स्ट कि आप सबसे अधिक किस सिख गुरु से प्रभावित हुए और क्यों। तो हम इसमें लिखेंगे कि गुरु नानक देव से सबसे अधिक प्रभावित हुए। यहाँ आगे हम भी लिख लीजिए, हम हम गुरु नानक देव जी से सबसे अधिक प्रभावित हुए क्योंकि एक बार उनके पिता ने उन्हें बीस रुपए देकर व्यापार करने के लिए भेजा तो उन्होंने रास्ते में कुछ भूखे साधुओं को भोजन कराने में ही अपना सारा धन लगा दिया। पिता के पूछने पर उन्होंने कहा कि मैंने तो सच्चा सौदा किया है, इसलिए हम सबसे ज़्यादा गुरु नानक देव जी से प्रभावित हैं। अब आगे यहाँ क्रियाकलाप छः है और इसमें पूछा है कि अपनी गर्मियों की छुट्टियों के दौरान सोनीपत के निकट सेहरी खांडा नामक स्थान का भ्रमण अपने मित्रों, परिवार के सदस्यों सहित कीजिए और उनके विचार इस स्थान को लेकर क्या हैं उन्हें पांच पंक्तियों में लिखिए। तो यहाँ पर हम इस क्वेश्चन में लिख सकते हैं कि सोनीपत में लड़ी गई एकमात्र लड़ाई सोनीपत की लड़ाई थी। गुरु गोविंद सिंह से आशीर्वाद लेने के बाद बाबा बंदा सिंह बहादुर ने सबसे पहले खांडा सोनीपत में डेरा डाला और दहिया जाटों के साथ एक लड़ाकू सेना तैयार की। खांडा गांव में मुगलों के खिलाफ सोनीपत की लड़ाई देखी और खांडा सिंह बहादुर के सैन्य नेतृत्व में लड़ाई जीत ली।
अब यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपने किसी भंडारे की व्यवस्था में भाग लिया होगा, यह लंगर व्यवस्था से कितना मिलती है, वर्णन करें। तो इसमें है कि भंडारे की व्यवस्था और लंगर व्यवस्था लगभग समान है, क्योंकि इनमें सभी को बिना भेदभाव भर पेट खाना खिलाते हैं। दोनों में शाकाहारी भोजन ही खिलाया जाता है। भाषा और संस्कृति में फ़र्क के कारण मंदिरों में होने वाले भोज को भंडारा और गुरुद्वारों में लंगर कहते हैं। अब आगे यहाँ पर आ जाता है क्रियाकलाप सात और इसमें दिया है दिए गए शब्दों की सहायता से रिक्त स्थान भरो। इसमें ये यहाँ कुछ शब्द दे रखे हैं, रिक्त स्थान में भरना है। गुरु गोविंद, यहाँ गुरु तेग बहादुर की पत्नी का नाम गुजरी देवी था। धर्मदास जाट हस्तिनापुर के रहने वाले थे। गुरु नानक का विवाह सुलखनी से हुआ था। हिम्मत राय कहार जगन्नाथपुरी के रहने वाले थे। बंदा बहादुर का जन्म राजौरी में 1670 ईस्वी में हुआ। अब आगे यहाँ पर है क्रियाकलाप आठ और इसमें है जजिया कर के बारे में आप क्या जानते हैं। तो हम लिखेंगे कि जजिया नामक कर एक धार्मिक कर था जिसे मुस्लिम राज्यों में रहने वाली हिंदू या गैर मुस्लिम जनता से लिया जाता था। आगे कि गुरु नानक के दो प्रमुख साथियों के नाम लिखो, उसमें है बाला व मर्दाना, गुरु नानक देव के प्रमुख साथी थे। अब इसी तरह से आगे यहाँ पर है कि गुरु अंगद देव के दो प्रमुख कार्य लिखो। गुरु अंगद देव ने नानक देव की वाणी का संकलन किया। एक और महत्वपूर्ण कार्य जो अंगद देव जी ने किया वह था गोविंदवाल की स्थापना। गुरु अर्जुन देव द्वारा स्थापित दो नगरों के नाम लिखिए, तो उन दो नगरों के नामों में है तरन तारन एवं करतारपुर नगर, यानी कि गुरु अर्जुन देव ने तरन तारन एवं करतारपुर नगर स्थापित किए। अब इसी तरह यहाँ आ जाता है क्रियाकलाप नौ और उसमें क्वेश्चन पूछा है कि गुरु गोविंद सिंह ने खालसा की स्थापना करके सिखों के लिए कौन से पांच प्रतीक अनिवार्य कर दिए। तो इसमें हम लिखेंगे कि गुरु गोविंद सिंह ने खालसा की स्थापना कर भविष्य में सिखों के लिए पांच प्रतीक धारण करना अनिवार्य कर दिया। ये प्रतीक थे, इसमें है केश, कृपाण, कड़ा, कंघा और कच्छा। यहाँ पर प्रतीक में त को जो है बड़ी ई की मात्रा आएगी, ये ध्यान दें बच्चों, ये छोटी ई की मात्रा नहीं लिखनी है आपको। ये पांच जो है ये आ जाते हैं केस, कृपाण, कड़ा, कंघा और कच्छा।
अब आगे है यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन कि चमकौर के युद्ध के कोई तीन परिणाम लिखिए। तो हम लिखेंगे कि चमकौर के युद्ध में लड़ते हुए गुरु जी के दोनों बड़े पुत्र अजीत सिंह और जुझार सिंह भी वीरगति को प्राप्त हुए हैं। जोरावर सिंह व फतेह खान को दीवार में चिनवा दिया गया। पूरे दिन के संघर्ष के बाद केवल पांच सिख जीवित रहे। अब आगे आता है यहाँ पर कि बंदा सिंह बहादुर की कोई तीन उपलब्धियाँ लिखो। तो इसमें हम लिखेंगे बंदा सिंह बहादुर ने, बहादुर में छोटी ऊ की मात्रा आएगी, बंदा सिंह बहादुर ने सिखों की बिखरी हुई शक्ति को एकजुट किया। सिखों की यहाँ किया ना है। उन्होंने 1709 ईस्वी में पहली बड़ी लड़ाई में समाना शहर जीता। 1710 में सरहिंद पर चढ़ाई की। आगे यहाँ पर आ जाता है कि गुरु गोविंद सिंह के चार पुत्रों के नाम बताइए। तो उसमें है अजीत सिंह, जुझार सिंह, जोरावर सिंह और फतेह सिंह। ये गुरु गोविंद सिंह के चार पुत्र थे।
आगे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जहांगीर एक कट्टर मुसलमान था, उदाहरण सहित समझाइए। तो इसमें है कि जहांगीर एक कट्टर मुसलमान था, उसने अपने ही बेटों को अंधा करवा दिया था, उसने गुरु जी को बंदी बना लिया और सन 1606 ईस्वी में गुरु जी को बहुत सी शारीरिक यातनाएं देकर शहीद कर दिया गया, यानी शहीद कर दिया था।
तो अब ये जो है बच्चों, यहीं पर आपका जो ये लेसन था पाठ यहीं पर ख़त्म होता है। फिर मैं और आपके लिए कार्यपुस्तिका का आगे भी पाठ लेकर आऊँगी। अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो हम फिर मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।